नमस्कार। एक दिन टिप्पू ढेर सारी चॉकलेट खा रहा था। एक आदमी ने देखा तो उससे रहा नहीं गया और वह टिप्पू को सलाह देने लगा। आदमी, बेटा इतनी चॉकलेट नहीं खाते, सेहत के लिए ठीक नहीं होती। टिप्पू, एक बात बोलूँ, मेरे दादाजी 105 साल के हैं। आदमी, अच्छा, क्या वो भी बहुत सारी चॉकलेट खाते हैं? टिप्पू, नहीं। आदमी, तो फिर? टिप्पू, उल्लू के पट्टे वो अपने काम से काम रखते हैं, तेरी तरह उंगलीबाजी नहीं करते। सरकारी स्कूल के बच्चे किसी को घसीट के स्कूल ले जा रहे थे। बुजुर्ग आदमी, बच्चों इसे छोड़ दो, पढ़ना होगा तो ये खुद स्कूल जाएगा। ये स्टूडेंट नहीं टीचर है चाचा, स्कूल ही नहीं आता है। बेटा, पापा ये साड़ू साड़ू का मतलब क्या होता है? बाप, बेटा साड़ू साड़ू का मतलब एक ही कंपनी से धोखा खाए हुए दो ग्राहक। बाजार में एक महिला के दोनों हाथों में भर भर के मेहंदी लगवाने के बाद याद आया कि वो स्कूटी पर अकेले ही आई है। वो परेशान खड़ी थी कि तभी उसके एक पड़ोसी सज्जन ने उसे पहचान लिया और फिर उसी की स्कूटी में उसे घर तक छोड़ दिया। घर पहुंचने पर पड़ोसी को याद आया कि अपनी बाइक और बीबी दोनों को तो वो बाजार में ही छोड़ आया है। संता की तपस्या से खुश होकर भगवान बोले, वर मांगो वत्स वर। संता, प्रभु जैसा आप सोच रहे हैं मैं वैसा नहीं हूँ, मुझे वधू चाहिए वधू। संता, एक बार मेरी प्रेमिका ने मुझे अपने घर पर बुलाया। मैं घर पहुंचा, घंटी बजाई। बंता, फिर क्या हुआ? संता, उसकी छोटी बहन ने दरवाज़ा खोला, वो बहुत सुंदर थी। बंता, फिर क्या हुआ? संता, वो बोली आप बहुत स्मार्ट हो पर घर पर कोई नहीं है। मैं मुस्कुराया और अपनी बाइक की तरफ जाने लगा। तभी उसके घर वाले बाहर आकर मेरी शराफत की तारीफ करने लगे और कहा हमें ये रिश्ता मंजूर है। बंता, फिर? संता, अब उन्हें ये कौन बताए कि मैं तो बाइक लॉक करने जा रहा था। एक औरत अपने पति की कब्र पर पंखा झल रही थी। एक राहगीर उसकी यह पति भक्ति देखकर ठिठक कर रुक गया। उसने पास जाकर कहा, बहन जी अब तो यह मर गया है, अब इस पर पंखा झलने से क्या फ़ायदा। औरत ने ठंडी सांस लेकर कहा, मैं इस कब्र को जल्द सुखाने की कोशिश कर रही हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ का कायदा है कि जब तक पति की कब्र सूख न जाए औरत दूसरी शादी नहीं कर सकती।
स्नान के बाद पति बोला, अरे सुनो, जरा तौलिया देना। पत्नी चिल्लाते हुए, तुम्हारा हमेशा का यही काम है, बिना तौलिए के नहाने जाते हो। अब मैं नाश्ता बनाऊं या तुम्हें तौलिया दूं? चड्ढी बनियान भी धो के नल पे टांग देते हो, उसे भी मुझे ही उठाना पड़ता है। आज तक नहाने के बाद कभी वाइपर भी नहीं लगाया, फिर दूसरे चड्ढी बनियान के लिए भी मुझे ही बुलाओगे। कल तो बाल्टी भी खाली छोड़ दी थी तुमने। फिर जब बाहर निकलोगे तो पूरे घर में गीली पैरों के निशान बना दोगे, फिर उस पर मिट्टी पड़ेगी तो सब जगह गंदी हो जाएगी। एक बार नौकरानी उस पर फिसल गई थी, तीन दिन तक नहीं आई थी। पता है मेरा क्या हाल हुआ था काम कर कर के? पति मन में सोचते हुए, साला नहा कर गलती कर दी।